भूतापीय ऊर्जा स्रोत से तात्पर्य पृथ्वी की आंतरिक गर्मी या तापमान को ऊर्जा स्रोत के रूप में प्रयोग करने से है। इस वीडियो में इस संबंध में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। इस वीडियो को ज़रूर देखें। इससे पहले प्लीज़ हमारे को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, क्योंकि आपके एक लाइक और सब्सक्राइब से हमारा हौसला बुलंद होता है। धन्यवाद। भूतापीय ऊर्जा स्रोत नवीनतम गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों में से एक है, जिसका प्रयोग हमने अभी हाल ही के वर्षों में शुरू किया है। इसमें क्योंकि भूतापीय ऊर्जा की बात हो रही है तो पृथ्वी की पहले आंतरिक संरचना में आपको बता दूँ कि हमारे यहाँ तीन परतें हैं, भूपर पट्टी, मेंटल और क्रोड। जैसे जैसे हम आप देखते हैं, अगर हम पृथ्वी के केंद्र की बात करें तो पृथ्वी का केंद्र से और त्रिज्या अगर हम बनाएँ ऊपर तलक की तो वो 6370 किलोमीटर है लगभग। और जैसे जैसे पृथ्वी में हम नीचे खुदाई करते जाते हैं, टेम्परेचर बढ़ता चला जाता है। जैसा कि आपको अगर मैं छोटा सा एग्जांपल दूं, सर्दियों के अंदर आजकल सर्दी चल रही है आपकी, जब हम नल का पानी लेते हैं तो अंदर से गर्म निकलता है, जिसका तात्पर्य यह है कि नीचे गर्मी है और ऊपर की अपेक्षा। तो ऐसे ही पृथ्वी के अंदर जो गर्मी है उसका हम जो प्रयोग करते हैं उसे हम भूतापीय ऊर्जा कहते हैं। अब प्रयोग कैसे किया जाता है, टेम्परेचर तो बढ़ गया, प्रयोग किया कैसे जाए इस चीज़ का, तो इसके संबंध में मैं आपको बताता चलूँ कि सबसे बड़ी पहले हम क्या करते हैं कि पृथ्वी का जो सबसे निचला पार्ट है वहाँ इतना टेम्परेचर है कि जितने भी पत्थर हैं वो पिघल रखे हैं और मैग्मा के रूप में है, जो ज्वालामुखी फटने पर आपको दिखाई देता होगा। जहाँ पर भी वो जो मैग्मा के पत्थर पृथ्वी के लेयर के पास आते हैं, पहले इसकी जांच की जाती है, और जो लेयर के पास होते हैं वहाँ पर भू जल जो है कुछ ज़्यादा गर्म पाया जाता है, जिसे खोद कर पाइप इंसर्ट किया जाता है उसमें, और पाइप से जो है भाप बाहर निकलती है और उस भाप का प्रयोग टरबाइन को घुमाने के लिए किया जाता है। जैसे कि हम क्या करते थे, हमारा भाप का इंजन चलता था, क्योंकि हम क्या करते थे, कोयले से भाप को गर्म करते थे और वो उससे हमारा टरबाइन घूमती थी और इंजन को घुमाने के लिए उस भाप का ही प्रयोग किया जाता था। इसी प्रकार यहाँ पर भी टरबाइन को घुमाने के लिए भूतापीय ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है, जिससे कि इंजन घूम जाता है। जो पिघला हुआ पत्थर है वो गर्म है। पहले हमें ये जांच करनी होती है कि मैग्मा कहाँ कितने ऊपर में है, जो नज़दीक के अंदर है उसको हम घुमाने के लिए प्रयोग करते हैं। जैसा कि अगर आपने सुना हो ज्वाला ज्वाला जी, जिसे नगरकोट लोग जाते हैं, तो वहाँ पर पानी जो है गर्म होता है, ऑटोमेटिक बॉयल कर रहा होता है, यानी कि उसका मीनिंग ये है कि वहाँ मैग्मा कहीं ना कहीं नज़दीक है जिससे पानी ऊपर है। ऐसे ही कुछ क्षेत्र सियाचिन क्षेत्र के अंदर या पहाड़ी क्षेत्रों के अंदर पाए जाते हैं जहाँ पानी ऑटोमेटिक गर्म निकलता है, वहाँ मैग्मा जो है बहुत नज़दीक होता है जिससे कि पानी गर्म हो जाता है। ऐसे ही स्थान को यूज़ करते हैं और उसका प्रयोग करने से पहले हम क्या करते हैं, एक पाइप को इंसर्ट कर देते हैं। जब पाइप इंसर्ट हो जाता है, इंसर्ट होने पर होता क्या है कि आसपास का जो पानी है वहाँ गर्म होता है, गर्म होकर के उस पानी से भाप आती है ऊपर की ओर। जब भाप ऊपर की ओर आती है तो उस भाप को एक सही दिशा दे करके टरबाइन पर ले जाया जाता है और टरबाइन उससे क्या करते हैं, घूमने लगती है। जब टरबाइन वहाँ से घूमने लगती है तो हमारा जो वो है आगे का टरबाइन घूमने पर उसे जनरेटर से अटैच किया जाता है और जनरेटर से अटैच करने पर वहाँ से बिजली उत्पन्न हो जाती है और बिजली उत्पन्न होकर के वो बिजली सप्लाई द्वारा हमारे घर तक पहुंचाई जाती है। इस प्रकार भूतापीय ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है। कहने का मीनिंग यह है कि मनुष्य को जब भी कोई चीज़ घूमेगी उससे ऊर्जा उत्पन्न होगी और ऊर्जा उत्पन्न होने पर उससे किसी भी चीज़ में प्रयोग किया जा सकता है। जैसे कि मैंने पंचक्की में आपको पानी द्वारा दिखाया था, भूताप में आप यहाँ पर भाप से घुमा रहे हैं और यहाँ से जनरेटर की टरबाइन घुमा रहे हैं। आप कोई दूसरी टरबाइन घुमाना चाहें तो वो भी आप घुमा सकते हैं और भूतापीय ऊर्जा का प्रयोग कर सकते हैं। मुझे आशा नहीं अपितु पूर्ण विश्वास है कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। कृपया हमें लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, इससे हमारा हौसला बुलंद होता है। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.